तो गाइस देखिए, स्वागत है आपका फिर से हमारी एक नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम रिपेयर करने वाले हैं लुमिनस इकोवाट 1050 मॉडल का इन्वर्टर। प्रॉब्लम जो है आप देख सकते हैं कि इन्वर्टर का जो कार्ड है वो जल चुका है। मैं आपको दिखाने की कोशिश करूं यहाँ पर, तो ये देखिए, अभी मैं आपको कार्ड खोलकर दिखाऊंगा तो इसका कार्ड जो है वो जल चुका है। आज की इस वीडियो में इस इन्वर्टर को बिल्कुल हम लाइव रिपेयर करेंगे, मतलब इसकी कोई भी स्टेप हम काटेंगे नहीं। इसका किस तरह से हम देखिए पीसीबी को क्लीन करेंगे, यहाँ पर देख सकते हैं आप कितनी गंदगी जमी हुई है। ब्लोअर से ये गंदगी नहीं हटी है, ना ही किसी ब्रश से हट रही है। और इसकी जो रिले के आसपास की पीसीबी है वो भी जल चुकी है। तो देखिए, सबसे पहले मैं पीसीबी को खोल लेता हूँ और उसके बाद मैं आपको बताऊँगा कि ऐसे केस में आपको किस तरह से इसकी पीसीबी को धोना है, जिससे कि हमारा इन्वर्टर जो है वो ये वाला कार्ड ही ओके हो सके। तो देखिए, सबसे पहले मैं इस इन्वर्टर की जो पीसीबी है इसे खोल देता हूँ। देखिए, अभी आप देख सकते हैं कि पीसीबी के ऊपर की जो ग्लू है ये भी नहीं हटी है और कार्ड जो है हमारा जल चुका है। अब देखिए जला क्यों है, सबसे पहले इसके बारे में बात करते हैं। तो ये जला है हमारा पानी जाने की वजह से। इस इन्वर्टर में पानी चला गया था, जिसके बाद जो है इन्वर्टर का कार्ड जो है हमारा जल चुका है और इन्वर्टर जो है हमारा बंद हो चुका है। देखिए, सबसे पहले हमें इसकी ग्लू रिमूव करनी है और एक एक कर कर इसकी सारी जिक जो है उन्हें हटा लेना है। देखिए, पहली बार इन्वर्टर जो है वो खुल रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये सब इसकी ग्लू लगी हुई है। आपको इसके वायर हटाने से पहले, अगर आप पहली बार इसे खोल रहे हैं या फिर आप अभी नए हैं, तो इसका एक फ़ोटो खींच लेना है, जिससे आपको बाद में वायर लगाने में आसानी हो। ये देखिए, आप बचे हैं इसके अंदर बैटरी के और इन्वर्टर के वायर। देखिए, जितने वायर थे हमने सारे के सारे खोल दिए हैं। अब इसका कार्ड मैं बाहर निकालता हूँ। अब देखिए, मैं आपको बिल्कुल अच्छे तरह से दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो कार्ड की जो हमारी स्थिति है वो बहुत ज़्यादा ख़राब है। ये देखिए, तो देखिए, अगर आप इसे पेट्रोल की या थिनर की सहायता से धोने की कोशिश करें तो ये बिल्कुल साफ़ नहीं होगा। तो हम इसे किस चीज़ से धोएंगे? तो देखिए, हम इसे धोने वाले हैं पानी से। पानी अगर आप ऐसे ठंडे से धोगे तो भी ये एक बार को अच्छी तरह से साफ़ ना हो, लेकिन हमें इसे धोने वाले हैं आज गर्म पानी से। गर्म पानी से क्या होगा कि इसकी जितनी भी गंदगी है पहले फूल जाएगी और उसके बाद जब हम इसे ब्रश से साफ़ करेंगे तो बड़ी ही आसानी से ये साफ़ हो जाएगा। देखिए पीसीबी जो है हमने अच्छी तरह से क्लीन कर दिया, आप देख सकते हैं, इसे हमने पानी से धोया है। अब ये पीसीबी जो डेड थी, इकोबार्ट की पीसीबी जब भी डेड हो तो सबसे पहले उसके अंदर जो ख़राब होता है वो है ये वन के वन ओम का रेजिस्टेंस, जिसकी लोकेशन अगर मैं आपको बताऊं तो आर साठ है, आर साठ इसकी लोकेशन है और वन ओम का ये रेजिस्टेंस है। देखिए अगर मैं ठीक से दिखाने की कोशिश करूँ तो ये वाला, ये इसका ख़राब था, हमने चेंज कर दिया है, पीसीबी हमारी ऑन हो गई है। अगर मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँ तो ये देखिए ग्रीन एलईडी जल चुकी है और पीसीबी हमारी ऑन हो गई है। तो जब भी पीसीबी डेड हो तो वन ओम का रेजिस्टेंस सबसे पहले चेक करना है, और उसके बाद अगर फिर भी हमारी ठीक ना हो तो इसके स्विच पर हमें बारह वोल्ट चेक करने हैं, फिर माइक्रो की पिन पर वोल्ट चेक करनी है। कभी बाद में उसके बारे में कंप्लीट मैं वीडियो बना दूंगा। और अब देखिए इसके अंदर क्या प्रॉब्लम आई है, मैंने पीसीबी को बाहर निकाल कर रखा हुआ है। अब देखिए जैसे ही मैं इसे मेन से कनेक्ट करूंगा तो पीसीबी के अंदर हमारी चिंगारी उठेगी, आप देखना यहाँ पर देखिए इस जगह ये जो कनेक्टर है हमारा, यहाँ पर चिंगारी उठेगी, ये देखिए यहाँ पर इस जगह देखिए अब हमारी बंद हो गई है, लेकिन यहाँ पर हमारी जो है वो चिंगारी उठ रही है। तो हम क्या करेंगे, ये वाला जो हमारा कनेक्टर लगा हुआ है यहाँ पर, इसे यहाँ से हटाएंगे और इसके नीचे अच्छे तरह से हम साफ़ कर देंगे। ये देखिए पीसीबी जो है यहाँ पर जल गई है, अगर हम इसे ऐसी लगा देंगे तो इसके अंदर कुछ फिर, फिर से कोई प्रॉब्लम हो सकती है। तो सबसे पहले मैं इसे निकालता हूँ। देखिए यहाँ पर इसे हमें आराम से निकाल देना है इस तरह से। ये देखिए हमने निकाल दिया है, अब आप देख सकते हैं तो यहाँ पर पीसीबी जो है हमारी वो पूरी तरह से जल चुकी है। अब देखिए इसे देखना है हमें कि ये जो है वायर हमारे ये कहाँ लगेंगे। तो सबसे पहले देखिए ये प्रिंट जो है ये तो हमारे नहीं जले हैं, लेकिन पीसीबी इसके आसपास की जो है वो अच्छी तरह से जल चुकी है। तो हमें इसे ठीक से साफ़ कर देना है और प्रॉब्लम जो है हमारी वो साफ़ हो जाएगी। तो देखिए आप किसी चिमटे की सहायता से इसे साफ़ कर सकते हैं। यहाँ पर जो पीसीबी जल गई है ये देखिए इसके बीच में जो है वो रेजिस्टेंस क्रिएट हो जाती है जब पीसीबी जल जाती है, और जब इसके अंदर हमारा लोड पड़ेगा तो ये पीसीबी हमारी और आगे को बर्न हो जाएगी। तो उससे पहले हम इसे अच्छी तरह से साफ़ कर देंगे जिससे कि हमारी कोई प्रॉब्लम ना हो। देखिए इस पीसीबी के जो प्रिंट जले हुए थे उसकी जगह जो है हमने जंपर लगा दिए हैं। यहाँ पर ये जंपर हमने जो है वो दूसरी पीसीबी में से देख कर लगाए हैं। यहाँ पर देखिए ये एक पीसीबी है दूसरी, इसका इधर वाले वो बिल्कुल ठीक है प्रिंट, तो हमने इसके देखकर इस वाले पीसीबी के जंपर लगा दिए हैं। आप देख सकते हैं कि किस तरह से लगाने हैं। अब देखिए पीसीबी को जो है मैं इन्वर्टर के अंदर सेट कर देता हूँ, क्योंकि पीसीबी जो है वो हमारी रिपेयर हो चुकी है और इन्वर्टर की जो है हम फाइनल टेस्टिंग करते हैं।
देखिए पीसीबी अंदर इन्वर्टर के अंदर हमने सेट कर दी है। यहाँ से देखिए मैं इसे ऑन करता हूँ तो देखिए इन्वर्टर हमारा ऑन हो चुका है और इसकी आउटपुट जो है ये देखिए वो भी आ चुकी है। लेकिन अब इसके अंदर जो प्रॉब्लम है वो है कि इसकी जो मेन लीड है इसमें हमारा करंट जो है वो वापस आ रहा है। ये देखिए मेन लीड के अंदर इसका करंट जो है वो वापस आ रहा है। जैसे ही हम इसे चार्जिंग के अंदर लगाएंगे तो इन्वर्टर हमारा काम नहीं करेगा और हो सकता है कि इसके अंदर कोई बड़ा फॉल्ट बन जाए। अब देखिए इसे हम कहाँ से सोल्व करेंगे, सबसे पहले इसे देखते हैं। तो पीसीबी को देखिए हम फिर से बाहर निकालते हैं, क्योंकि ये जो प्रॉब्लम है ये हमारी रिले की है। अब देखिए कौन से रिले को हमें बाहर निकालना होगा उसे समझते हैं। देखिए इसकी जो रिले है वो हमारी ये है मेन वाली, और आउटपुट की रिले हमारी ये है। ये हमारी सेलेक्ट की है, इस पर एक मिड है और एक हाई है। ये हमारी चार्जिंग सेलेक्टर की रिले है, लेकिन इसकी जो मेन की और आउटपुट की जो मेन रिले है वो ये वाली है। ये रिले जो है हमारी ख़राब हो गई होगी। अब देखिए इसे चेक करने का जो तरीका है वो क्या है। रिले के अंदर हमारे टोटल पाँच पॉइंट है, एक दो तीन चार और पाँच। ये देखिए ये दोनों पॉइंट जो हैं ये हमारे आपस में कनेक्ट रहेंगे जब तक रिले हमारी ऑन नहीं होगी, और ये वाले दोनों पॉइंट हमारे कनेक्ट नहीं रहने चाहिए। लेकिन आप देख सकते हैं कि हमारी जो कंटिन्यूटी है वो तीनों पॉइंटों पर आ रही है। इसका मतलब है कि ये वाली जो रिले है हमारी ये ख़राब हो चुकी है। अब देखिए जल्दी से रिले को बाहर निकालते हैं और इसे चेंज करते हैं। इसके बाद जो है हमारी प्रॉब्लम बिल्कुल सोल्व हो जाएगी। देखिए रिले जो है हमने इसकी निकाल दी है और रिले जो है वो पूरी तरह से जल चुकी है। आप देख सकते हैं यहाँ पर पूरी तरह से रिले हमारी काली पड़ गई है। अब देखिए इसकी जो रिले है उसे हम चेंज करते हैं। देखिए गाइस इसकी जो रिले है वो हमने चेंज कर दिया है। नीचे की ओर से इसका एक प्रिंट जला हुआ था तो उसकी जगह जो है हमने नीचे से एक जंपर लगा दिया है। अब देखिए वापस से इसे जो है वो इन्वर्टर के अंदर हम सेट कर, देखिए इन्वर्टर हमने वापस से बंद कर दिया है। अब जो प्रॉब्लम थी उसे देखते हैं। पहले इसकी मेन लीड में करंट आ रहा था वापस, उसे चेक करते हैं। देखिए मल्टीमीटर जो है साढ़े सात सौ वोल्ट एसी पर मैंने सेट किया हुआ है। सबसे पहले इसकी आउटपुट वोल्टेज चेक करते हैं। तो ये देखिए 220 वोल्ट बिल्कुल प्रॉपर है। अब यहाँ पर मैं मेन लीड पर चेक करता हूँ तो ये देखिए अब यहाँ पर हमारा कोई भी वोल्टेज जो पहले था वो नहीं है। तो अब देखिए इसे मेन से कनेक्ट करते हैं और इसकी एक बार चार्जिंग को चेक कर लेते हैं। देखिए इन्वर्टर जो है हमने बिल्कुल प्रॉपर ओके कर दिया है। सामने की ओर से मैं आपको इसे दिखाता हूँ। तो ये देखिए इन्वर्टर बिल्कुल हमारा ऑन है। अब मैं मेन से कनेक्ट करता हूँ तो देखिए यहाँ पर इसने मेन सेंस कर ली है, चार्जिंग भी देखिए इसकी आ गई है और चली गई है, क्योंकि आप पीछे की ओर देख सकते हैं कि बैटरी जो है वो छोटी लगी हुई है, जिससे ये प्रॉपर हमारा चार्जिंग नहीं कर रहा है। लेकिन आप क्लैम्प मीटर में इसके एम्पेयर देख सकते हैं, साढ़े तीन एम्पेयर से बैटरी को चार्ज कर रहा है। तो देखिए इस तरह से आज मैंने आपको बिल्कुल लाइव inverter repairing करके दिखाया है कि जब हम इन्वर्टर को रिपेयर करते हैं तो हमारे सामने कौन-कौन सी परेशानी आती है, हम क्या फॉल्ट सोचते हैं और क्या इन्वर्टर के अंदर निकल जाता है। तो देखिए अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और ऐसी ही नई नई वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। Thank you guys.